हर कोई भारत के बारे में जानना समझना चाहता है हम सीना तान करके दुनिया को कह सकते हैं हिंदुस्तान ने युद्ध नहीं बुद्ध दिये हैं भारत ने हमेशा पीस और प्रोस्परिटी ही दी है जब दुनिया भारत को विश्वबंधू के रुप में देखती है तो यह हमारे लिए गर्वक की बात है आज भारत के बारे में पूरी दुनिया में बहुत चर्चा हो रही है हो रही है कि नहीं हो रही है हर कोई भारत के बारे में जानना समझना चाहता है आपका भी यही अनुभव है ना लोग बहुत कुछते हैं ना आपको ऐसे मैं भारत आज क्या सोच रहा है भारत क्या कर रहा है इसको लेकर एक बेटर इनफॉर्म वर्ल बनाना जरूरी है भारत वन सिक्स हुमेनिटी को ब्रिपिजिन करता है और ग्लोबल ग्रोथ में भी करीब करीब इतना ही कंट्रिबूट कर रहा है हजारों वर्सों से हम दुनिया के साथ नौलेज और एक्स्परटाइज सेर करते रहे हैं हमने युद्ध नहीं दिये हम सीना तान करके दुनिया को कह सकते हैं हिंदुस्तान ने युद्ध नहीं बुद्ध दिये हैं जब मैं बुद्ध की बात करता हूँ तो इसका मतलब है कि भारत ने हमेशा पीस और प्रस्परिटी ही दी है इसलिए 21 सदी की दुनिया में भी भारत अपनी इस भुमीका को ससक्त करने वाला है आज जब दुनिया भारत को विश्व बंधू के रुप में देखती है तो ये हमारे लिए गर्व की बात है आपको भी डगर डगर पे गर्व मैसुस होता है कि नहीं होता है फ्रेंड्स जब आप भारत में हो रहे तेज बदलावों के बारे में पढ़ते हैं सुनते हैं तो क्या होता है क्या होता है क्या होता है मुझे पक्का विश्वासे साथियों आपका सीना भी छप्पनीच का हो जाता है क्या है प्रेंड्स प्रेंड्स झाल क्या होता है झाल